Hello and welcome to the studio, शानिवार का दिन है आज, टीन ट्रेडिंग एंट्रिस के पैटर्स के उपर हम डिसकेशन करेंगे, कि जिसके थूँ आप किसी भी ट्रेड के अंदर एंटर कर सकते हो, और यह पैटर्न आपको बहुत ज्यादर हेल्प करेंगे, किसी भी एक ट्रेड के अंदर अपनी पोजिशन को आउन करने के लिए, सबसे पहला जो सिस्टम है, देखिए बहुत कारगट शीज़ें हैं, यह वो पॉइंट्स हम आप से डिसकस करें, जिसके उपर अल्रेड हमने कई सारे ट्रेड एक्जिक्यूट किये हैं, बहुत सारे ट्रेड हमने से मैठोट्स को तो जिस तरह से रिस्पॉंस हम उम्मीद करते हैं, हमें रिस्पॉंस बहुत कम देता है, तो जितना हो सके वीडियो को लाइक कीज़ें, कॉमेट्स कीज़ें, फेक पिन बार, प्रैस किसी भी दिशा में गिर रहा था और अचानक से गिरते हुए इसके अंदर एक जंप आ और प्रैस यहां पर एक पिन बार बाना लिए, सिम्पल सी चीज़ है, पिन बार, जस्ट इसको अभी फोकस के साथ और डीप में जाकर की थोड़ा सा समझते हैं, कुशिच करेंगे, सेकिंड प्रैंट जो हमारा है, इंगलफिंग का यूज हम लोग कैसे वॉल्यूम के साथ करते हैं, किस तरह से इस पूरी फॉर्मेशन का यूज हम लोग एंटर करने के लिए कर सकते हैं, किसी बेक ट्रेड में, लास्ट विक में एक वीडियो हमने अप्रोट किया था अपने चैनल पर, इंगलफिंग को लेकर के फुल लेंथ वीडियो था, इंगलफिंग को लेकर कि वहाँ पर चोटी चोटी और बारिक से बारिक चीज़ के उपर हम वहाँ पर दिसकेशन किया, वीडियो जबूर देखेगा, बहुत हिल्प करेगा आपकी, थर्ड है अपना breakout and retest, किसी बी एक level के उपर पैस जब निकल जाता है, वहाँ पर हमें क्या confirmations लेने होंगे, प् इन तीनों को ही समझने के लिए हमें इन्हें दो पार्स में डिवाइट करना पड़ता है, फर्स्ट होगा हमारा higher time frame, second है हमारा lower time frame, देखें यहाँ पर हमने day time frame, hourly, 15 या 30 minutes का time frame ने लिखा है, simple हमने लिख दिया higher time frame, higher time frame इसलिए क्यूंकि आप किसी भी level से काम करो, आप जि कि हमें किस जगह पर entry लेनी है, या कैसे treat execute करना और किस जगह पर करना है, इसके लिए analysis करनी जोरू ही होती हमको higher time frame, higher time frame के लिए आप help ले सकते हैं, जिसमें भी आप comfortable हो, मेरा personal है, day time frame, आपका hourly हो सकता है, आपका day time frame हो सकता है, आपका 4 hour time frame हो सकता है, आपका 15 minutes का time frame हो सकत हैं, कि किस तरह से price ने अपने higher time frame पर एक resistance या फिर support रो किया है, अभी जो एक बात हम आप से बोल लेते हैं कि कहीं पर भी हमारा money हो गया, हमने trade execute कर दिया, ऐसा नहीं है, हम सबसे पहले इसको higher time frame पर देख रहे हैं, and higher time frame पर हमें चाहिए एक expected support या फिर एक expected resistance level, जहां से price क अंदर movements की जो संभावना है, expectation से यह बढ़ है, अब हमें यह देखना है, कि trade के अंदर जो हम enter करेंगे, वो मेरे कुछ swing levels है, यहां पर volumes के काफी सारे confirmations होते हैं, volumes के पर कोई भी discussion हम आज कर दिन नहीं करेंगे, सिर्फ उसे price को ही देख रहे हैं, और price को देखेंगे, हां, second वाली जो formation है, यहां पर हम ज़रूर volumes का use करेंगे, बट इसके अलावा जो दोनों बची formations, इसमें कोई भी volume का role पिल नहीं करेंगा अज़े दिन, इतनी चीज समझ पहें, और यह वो point से जिनको की daily हम आपको समझाते रहें, तो जो वीडियोस हम upload करेंगे, तो उसमें अक्स आज जो चीज़ें हम देखने हैं वो हमारे entry के patterns हैं, और जब हम बात करते हैं entry के patterns की, तो day time frame को अभी थोड़ा सा side में रख करके, या फिर higher time frame को थोड़ा सा भी ignore करके, हम सिर्फ वो सिर्फ lower time frame पर चलेंगे, क्योंकि जो हम entry लेते हैं, वो lower time frame क्यों तो higher time frame की just इतना सा इ इशारा है हमारा कि जहां पर भी आपको trade execute करना है, किसी भी एक level पर, आप उस trade में entry लेने से पहले अपना एक level, एक predefined level आपका decided है पहले से ही, अब आगे बढ़ते हैं और entries को पर discussion करते हैं, ये जो हमारा swing है, ये swing भी हो सकता है, किसी एक candle की importance भी हो सकती, कुछ भी हो सकता है, मतलब ये मेरा एक predefined level है, अब इस predefined level को हम आगे की तरफ stretch करेंगे, अब जितनी भी हमको entries चाहिए, वो सारी की सारी हमें हमारी इन levels पर ही चाहिए, तो सबसे पहला है मेरा pin bar, यहां पर price ने जो अपनी opening दिये lower time frame पर, यह अपना day time frame है, यहां पर जो price ने अपनी opening दिय upside की तरफ, और सेम चीज़ यहां पर भी price ने किया है, एक downtrend दिखाते हुए, price ने अपने support को break करने की कुशिश की, बट यह वाला जो breakout था, यह एक तरह से fake breakout था, देखे, pin bar जिस तरह से use के जाती है, बिल्कुल nakedly use करने के लिए आपको सला दी जाएगे, कहीं पर भी आप downside की तरफ आपका breakout दिया, यहां पर क्या होगा कि अगर यह breakout वाकई में possible है, तो यहां पर volumes के भी breakout आपको देखने को मिलेंगे, कि जो volume है, यह भी आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, जैसे कि जो normal volumes है, same trading session में, previous data जब आप rate को तो कम, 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 कम volumes देखेंगे, एक तरह से यहां पर एक pin bar form होते हुए दिखाई पड़ेंगे आपको, कि price जब तक नीचे की side में जा रहा था, देखें, अच्छा खासा breakout यहां पर देखने को आपको मिल रहा था, price के अदर जल्दी जल्दी positions बनेंगे, आपको क्यों कि positions जल्दी बनेंगे, इसलिए volumes के breakout अच्छे खासे देखने को मिलेंगे, price नीचे की तरफ गिरेंगे, और अचानक से इसके अंदर जो movement आये, यह upside का गया, और price हमारा upside की तरफ जाकर गये, close हो गया, और जहां तक इसने momentum देखा थी, वहां तक विक बन गई, जैसे ही price हमारी informations के उपर में जाने की कोशिश करे हम same level पर यहां पर अपनी entry लेंगे, यह pin bar का system और बहुत कारगर तरीका है, कोई भी किसी भी तरह का trade execute करने का, अभी इस pin bar में क्या होता है, कि bullish pin bar या bearish pin bar होती है, तो price यह down से upside की तरफ आपको pin bar दिखा है, तो इसको क्या बोलते है, यह bullish pin bar है, या फिर price को momentum है, यह up से downside क तरफ दिखा है, तो यह एक bearish pin bar है, हम ऐसा नहीं मानते, क्योंकि price में कुछ भी bullish है, bearish नहीं होता, same level है, अब आपको मालूम हो कि price के अंदर करना है, कि आपको buying करनी है, selling करनी है, ऐसा तो नहीं है, कि price यहां पर आया, हम बैठे हुए हैं, कि नहीं, हम इसके अंदर किसी भी तरह का breakout, या किसी भी तरह की pin bar एक बनने देजे, हम काम ही नहीं करेंगे, क्योंकि buying करनी ही नहीं है, हम यहां पर बैठे हुए हैं, सिर्फ selling के लिए, तो जब price downside का momentum देखाएगा, और जब यह pin bar fail होती हुई नजर आएंगे हमको, तब हम short selling करेंगे, simply अभी देख और जो stop loss लगाएंगे, just हमारा इन pin bars के low पर stop loss जाता है, ideal condition में, इसके लावा कभी सारे methods हैं, जिसमें आग कि आप अपने stop loss है, उसको कम कर सकते हो, minimize कर सकते हो, but ideal condition में जो हमारा stop loss जाता है, इन pin bars के बहुत buffer दे कर कि pin bars के नीचे की दरफ रखा जाता है, और upside के दरफ में trade execute होता है, इस case में होता है कि entry or stop loss के बीच की जो दूरी होती है, बढ़ जाती है, तो stop loss भी बढ़ा हो जाते है, जिससे है कि quantities हम कम execute कर पाते हैं, यह दूसरे topics हैं, कि इसको minimize कैसे करते हैं, और किस तरह से हम लोग किसी भी trade में अपनी quantities को increase कर सकते हैं, for more profit, बिना अपना stop loss increase किये हुए, यह तो बात भी pin bar की है, pin bar को I hope कि जो भी चीज अभी हमने समझाई है, यह समझ में आई होगी, याद होगा अभी एक बात का हम जिगर कर रहे थे, कि यहाँ पर आपको buy करना है, फिर selling करनी है, इन pin bars का use आपको तभी करना है, जबकि किसी stock के अंदर आपको buying कर हमें नहीं कर, pin bar को लेकर के अभी जो point हमने बताया है, यह hope कि समझ में आई होगा, price हमारा नीचे की तरफ गिरा है, और just हमारे support पर आ जाने के बाद में, इस stock ने क्या किया है, कि pin bar बना दिये, और जैसे ही price हमारा इस pin bar के ऊपर में जाकर के trade करना शुरू करेगा, हम यहा से अपना trade execute करेंगे, बट याद रहे, हम जो भी काम करेंगे, अपना predefined level के पास सही करें, यह तो बात होगी pin bar के, अब इसको चलेंगे charts के पर और और अच्छे तरह समझने के पूशिच करें, अब fake breakout pin bar का एक example लेते है, यह Asian pin का अपना chart है day time frame, price में देखिए एक level से rejection दि अगस्त का, Friday को क्या हुआ है कि exact price हमको हमारे उसी level पर मिलाता है, यहाँ पर price के ऊपर थोड़ा सा zoom करेंगे, यह देखिए, जो price हमारा 3290.80 का है और 3278 का है, इस price को ध्यान रखिएगा 29th of August की candle है, अब इसको 5 minute के time frame पर लेकर के चलते हैं, अब यह 5 minute का charter 29th of August का, यहाँ price हमारा क्या था, 3290.80 और 3278, price में देखिए, same level पर आपको कुछ price actions देख रहा हुगे, जो कि अभी हम लोगों ने discuss के थे, pin बार पर लेकर के, यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, कि price जब मेरा 3290.80 पर है, इस जगह पर इसके अंदर जो price actions हुए है, एक fake breakout हमें market ने शोड़ form होगे, जैसे ही price हमारा इस pin बार के ऊपर निकलता है, हमारा जो level होगा trade execute करने के यह वाला होगा, और जहाँ पर हम stop loss लगाएंगे, just spin बार की look को थोड़ा सा buffer देने के बाद में, यहाँ पर हम अपना stop loss लगाएंगे, तो सारी चीज़े से में, एक daytime frame पर हमने अपना एक level form होगे, यहाँ पर देखे, price ने किया कि एक resistance point है, यह भी एक resistance level है, price जब इस level पर आ रहा है, तो नीचे की तरफ गिर रहा है, इस level के ऊपर ही देखिए trade कर रहा हो, जब price हमारा इस level के नीचे closing कर दे रहा है, तो यहाँ से नीचे की तरफ इसके अंदर momentum सार है, तो कुल मिल level है, हमारा 1825.20 का, अभी इन levels पर lower time frame के अंदर क्या formations बनी है, इसको देखते हैं, यहाँ पर देखे, 1829.75 और 1825.20, इन levels के पास में जब price आया, तो इसके अंदर की activities क्या होई है, price ने same level पर हमारे एक pin bar form कर दे, और जैसे ही price हमारा इस pin bar पर और यह चीज़ धिया रखेग यहाँ से नीचे के तरफ हमारा price गिरा था, closing कर देने के बाद में same level पर हम अपनी entry लेंगे और stop loss लेंगे, इसके बाद में जो भी आपका target होगा, वो यहाँ पर आप book करोगे, तो दो example हम ने देखा है आपको, Asian paint, L&T का, और दोनों ही perfect examples है, कोई भी जब आप trade execute करो, तो level define करो, उन्ही levels के उपर ही सारा काम करो, अब यह काम करते हैं, जितनी भी drawings इन सब को हम remove कर देते हैं, और यह zoom करते हुए चलेंगे कि lower time frame पर हम जो भी activity कर रहे हैं, यह higher time frame के levels ही है, इंगलफिंग में actually होता क्या है, कि price जब हमारा travel करते हुए, हमारे levels के पास तक पहुंच पूरी candle को cover कर लेगी, जिसको कि हम लोग engulf बोलते हैं, engulf का मतलब ढक लेना, छोपा लेना, previous पूरी candles को इसने cover किया है, हम क्या करते हैं यहाँ पर, अपने इस engulfing candle को mark कर लेते हैं, बट यहाँ पर एक चाज़ आप और add कर सकते हो, volumes को लेकर, यह जो second वाली candle है, जो cover up कर ज्यादा confirmations के साथ में हम इसके अंदर काम कर सकते हैं, जहाँ पर भी हमें यह same structure देख जाता है, मतलब कि volumes ज्यादा होती है हमारी second वाली candle के अंदर, तब हम यहाँ पर एक काम करते हैं, कि इस structure के recording, जैसे ही price हमारा high के ओपर निकलता है, हम यहाँ पर अपना trade execute करते हैं, औ जो stop loss होता है, अपने according आप अपने money management या फिर swing के according आप अपने stop loss लगाओगे, जहाँ पर भी आपको safe लगता है, next step, कि यहाँ पर हम अपना फिर trade, engulfing बहुत आसान है, कि price में कहीं पर भी आपको trade execute करना है, आप देखोगे पहले उसको analyze करोगे, reading करोगे price की, एक perfect area ढूं कर सकते हो, हाला कि class में जो points हम discuss करते हैं, बताते हैं, वो इसे आगे के चीज़े होती है, हाला कि और भी entry के patterns हैं, जिसका use हम लोग entry लेने के लिए करते हैं, हम जिन patterns का use करते हैं, एक लिए इसे different है, ये वो patterns हैं, जिसका use आप starting phase में कर सकते हो, like आपकी पास को system नहीं है, entry अब बैठे हुए हैं, कैसे अंट्री लेनी, green candle को देख करके why कर रहे हैं, red candle को देख करके short कर रहे हैं, वहाँ इस जगह पर आ करके आपको ये patterns बहुत help करेंगे, शुरुवाती phase में इन patterns का आप use करो, आप देखोगे कि बहुत हद तक आपकी entries control में आ गए है, जो confirmation लेने का तरीका है, वो change हुआ है, वो बढ़ा है, उसके अंदर confirmations आपको और अच्छे से मिल रही है, जो accuracy है आपकी वो increase हुई है, तो बहुत सारी help आपको इससे मिलेगी, इसका आप use कीजिए, अब आता है थर्ड पॉइंट हमारा breakout and retest आयो कि यह point clear हुआ होगा, हमारा एक predefined level है, predefined level के पास में हमको चाहिए हमारे entry confirmations, अब हम यहाँ पर wait करें, अपनी entry confirmations के, तभी हमने देखा कि यहाँ पर engulfing candle form हो गई है और जो volume structure अभी हमने बता है, same volume structure भी अगर आपको मिल जाता ना, आप यहाँ से अपना trade execute का दो, swing low के stop loss लगा करके, stop loss जा रहे जाने दीजे, लेकिन यहाँ पर entry अगर आप करते हो तो आपकी जो accuracy है, यह बढ़ेगी यह मारा डानिपोर्स का chart है and engulfing के according देखे, जब मैं अपनी आकर के closing करेगी, हम same level पर अपना trade execute करेंगे यहाँ पर देखे, जो volumes के structure समय आपको बताये थे, कि first वाली volume कम है, and second की volume ज्यादा है, यानि कि यह ideal structure of engulfing candle का है जब आपको entry लेनी है, तो इस तरह के structure find किज़े, जैसे price इस वाले level के नीचे closing कर देगा, आप यहाँ पर trade execute करो, और जो भी stop loss पर आपको लगाना है, same level पर आपको अपने stop loss लगाऊगे यह second example है, अपना हैविल्स का chart है 5 minute का time frame है, and यह अपना day time frame का level है, जिस पर देखे, market ने same level से आपको rejections देखा है, यह supportive areas है, और same level पर price ने किस तरह का price action बनाया है, engulfing के according यह हमारी first candle बन रही है, और जो second candle है, first, यानि कि previous candle को पूरी तरह से इंगल्फ कर लिया है volumes देखे, second वाली volume मारी ज्यादा है, first वाली volume से यानि कि अब यह एक ideal structure है engulfing का, price जैसे हमारा upside की तरफ closing करेगा, हम same level system में अपना trade execute कर सकते हैं I hope कि समझ में आऊगा, engulfing के बहुत ज्यादा accurate candle होती है, जिससे कि आपका trade की जो accuracy है वो बढ़ती है बस, depend यह करता है कि आप इस formation का use कब और कैसे करोगे अब यह भी हो सकता है कि आप इसका गलत जगह पर use करो और गलत तरीके से use करो तो यह जितना आपको फ्यादर दे सकती है न उतना ही आपको नुकसान करा देगी इसलिए बहुत सोस समझ कर काफी सारी practice कीज़ेगा इसके उपर और सही जगह पर इसका use कीज़ेगा आपको यह candlestick बहुत ज्यादा confirmations के साथ काम करवाएगी और बहुत ज्यादा अच्छे-च्छे confirmations से आपको देगी अब आगे बढ़ते हैं अब आता है हमारा third और सबसे last breakout and retest breakout and retest में इसको दो parts में बैट कीज़े सबसे पहला है हम लोगों का कि price हमारा movement करते हुए movement below the levels movement करते हुए price हमारा हमारे levels तक पहुँचा इसके बाद में इसके अंदर एक movement आया है जिसमें price ने breakout दे दिया upset यहां पर एक बड़ प्रॉलिम्स चेक कर लीजएगा breakout दे देने के बाद में price ने एक retest लिया हमारा price एक level पर आया यानि price breakout देने के बाद में ऐसा नहीं है कि breakout हुआ आपने भाई कर लिया इसको retrace होने देना है retracement होगी and retracement के बाद में दुबारा जब price upside की दरफ जाने लगेगा तब हम इसके अंदर buying करेंगे एक unique चीज़ क्या है इसको आप और भी confirm कैसे कर सकते हो देखिए चोड़ी चोड़ी techniques है इन techniques का आपको use करना है simple सी चीज़ है breakout retrace आप कहीं पर भी पढ़ोगे तो breakout और retrace को क्या होगा कि एक level के उपर जब price निकल गया breakout हो गया और price वापस से जब नीचे की तरफ आया और यहां से confirmations मिली तो हम इसको भाई कर सकते है तेकिन एक confirmations किस तरह की होगी अभी यह दोनों formations हमने आपको बताई है कि price हमारे level पर है दूसरा इसने upside की तरफ breakout दिया breakout देने के बाद में जब price हमारा retrace हो रहा है retracement के दौरान अपने levels पर हमें कुछ formations find करनी है यह formations कौन से हो सकती है जैसे engulfing हमने आपको बताई engulfing formation आप देखोगे जिस तरह से volumes बताया थे इनकी confirmations के साथ में अगर मिल जाता हो तो यह और भी ज़्यादा अच्छा हो जागा दूसरा एक fake out कि retracement के बाद ने price जमारा नीचे की तरफ गिरने लग गया था इस तरह से price जमारा नीचे की तरफ गिरा बट अचानक से इसके अंदर एक buying pressure आया और price ने क्या किया एक pin bar form कर दी और pin bar form हो जाने के बाद में कुछ इस तरह की candle समको दी यह दूसरी चीज़े मतलब ऐसा नहीं है कि दोनों ही चीज़ें एक ही समय में एक ही जगह पर बन जाएंगे इन दोनों में से कोई एक बनेगी दोनों ही points का, दोनों ही candle sticks का आप use कर सकते हो तो दोनों में से कोई भी अगर एक बन जाती है और price में confirmations मिलता है तो क्या होगा कि यह एक proper way में आप कह सकते हो कि breakout, retrace यानि कि अब जो confirmations हम लेंगे वो अपने retracement पर लेंगे जैसे price retrace होगा हमारे levels पर हम यहाँ पर अपने trade execute करेंगे देखिए बहुत कारगर चीज़े हैं यह वो points हम आप से discuss करें जिसके उपर already हमने कई सारे trade execute किये है बहुत सारे trade हमने same methods को apply करके same analysis को apply करके trade execute किये यह देखिए 5 minutes का time frame है 5 minutes के time frame पर हम यहाँ पर एक proper way में resistance, एक support और एक support identify कर पा रहे हैं मतलब कि यह वो level है जिसको होगी हमने previous data read करके, previous कुछ structures को find करके अपने एक level identify अब अगर same level पर हमें entry लेनी है तो इसी level पर हमें structure चाहिए हम अगर short करना तो हम क्या देख रहे हैं कि price जब इस वारे level के नीचे निकलने के बाद में एक retracement दिखाएगा और retracement के बाद में भी जो formations अमने आपको होता है वो या उसके लाबा कोई formations आपको देख रहे है जो कि already आपने read कर रखे है यहाँ पर आपको देखेगे तो breakout, retracement और यहाँ से आप अपना trade execute करोगे अब यहाँ पर एक चीज गौर से देखे जो हमारा price है वो 1787 है 1787 अब हम यह देखेंगे चल करके तो 1787 पर हुआ क्या है price दिए क्या है हमारा 1787 price में सबसे पहले क्या किया है एक resistance, resistance एक rejection आया अगेन देखें जब दूसरी बाब में price upset के तरफ गया तो इसको breakout कर दिया मतलब कि एक resistance के उपर जाकर गए इस वाली candle के थूरू price ने closing कर दी अब यहाँ पर सीधे हमें trade execute नहीं कर लेना कि price उपर गया और हम trade execute कर देंगे इस method के थूरू price जब एक movement दिखा देने के बाद में retrace करेगा और अपने lows को यानि के support पर अपनी sustainability को identify करेगा तब इस sustain हो जाने के बाद में price के momentum को हम catch करेंगे यानि कि यहाँ पर अपना trade execute करेंगे same level 1787 पर ही आपको कापी सारे confirmations इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे जैसे कि देखिए एक fake out हमें देखने को मिला एक pin बार देखने को मिली दूसरा engulfing candle देखने को मिली जब price हमारा इस level के उपर जाकर करेंगे हम तभी अपना trade execute करेंगे otherwise इसको जहाँ जाना है जाने दीजे call मिला करके अभी जितने ही points हम लोगों ने समझे हमने क्या देखा कि तीन वह methods है जिसके उत्रू हमें अगर कोई भी trade execute करना है तो कैसे कर सकते हैं daytime frame के level हमारे पास है उन daytime frame के level कि जितने ही points हमने clear करने के कोशिश की है clear हुए होंगे thank you and आप telegram channel भी मेरा join कर सकते हो morning में काफी सारे stocks होते हैं जो कि आप पर हम share करते हैं कि किसी stock के अंदर आपका view क्या रह सकता आपको buying करना, selling वे गरा जो भी सारी चीज़े हैं कि आपको buying करना है, selling करनी है या फिर क्या view होना चाहिए आपका किस levels होना चाहिए, कहां तक होना चाहिए जितना हो सकते हैं support हम वहाँ पर live market में बना कर रहते हैं thank you and अब हम लोग मिलेंगे अपने next trading session में so तब तक के लिए goodbye and we will meet again